Australia अपने पुराने रंग में वापस आ चुकी है और मैच में बड़ा ही रोमांचक मोड़ देखने को नजर आया, क्योंकि एक वक्त तो ऐसा लगा मानो Australia वो इतनी बैकफुट पे चली गई है जहां से कि उसे सिर्फ World Cup से बाहर का रास्ता नजर आ सकता था, लेकिन उसके बाद कमबैक किया। क्या शानदार कमबैक! पहले तो रिकॉर्ड बनाए Sri Lanka ने और फिर बंडल अप किया Australia ने। मैं हूं असद, मेरे साथ है फारूक। फारूक, किस तरह से देखेंगे इस चीज को?
हम्म, देखिए, जिस तरह से आज Australia ने कमबैक करा है, शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि आज भी वो चीज़ नहीं हो पाएगी, because पहले 20 ओवर Sri Lanka ने इतने अच्छे से खेला। याद कीजिए कल जब अफगानिस्तान खेल रही थी कुछ वैसा ही हाल शुरू में रहा, लेकिन अफगानिस्तान ने जिस तरह से वापसी करी थी मैच में, वो करने में पूरी तरह सक्षम नहीं रही Sri Lanka की टीम, और वहां पर कहीं ना कहीं कमी रह गई। वरना जिस तरह से Australia ने कमबैक करा है, याद कीजिए जब शुरू के दो मैच हारे थे उसके बाद ये बात शुरू हो गई थी कि क्योंकि स्पिनर्स लेकर के आप नहीं आए हो तो आप उतना इफेक्टिव नहीं दिख रहे हो फील्ड पे, क्योंकि आप इंडिया में मैच खेलो, और आज स्पिनर इफेक्टिव रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। Zampa, आप देखिए ग्लेन मैक्सवेल में अच्छा थोड़ी सी फारूक में चूक भी हुई है आज डीआरएस में।
Zampa को विकेट मिली है आज।
पहली बॉल पर रिव्यू लिया जाता है, वो बिल्कुल बैट पे लगती है।
जी हाँ,
जिस बॉल पे मैक्सवेल को विकेट मिलना चाहिए था परेरा का, उस बॉल पे आप रिव्यू नहीं करते हैं।
सही।
तो कहीं ना कहीं lack of awareness in the field, या फिर मैं कहूंगा कीपर की जिम्मेदारी, क्योंकि कीपर दोनों ही बार में नहीं बता पाए थे।
आ, जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि देखिए ये भी हो सकता है कि इंग्लिश को इस प्लेटफॉर्म पर बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, मतलब कंपैरेटिवली जितना कैरी को है, और हो सकता है वहां पर कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा प्रेशर में जरूर होंगे, because world cup का मैच है, दो आप लगातार हार चुके हो, तीसरा मैच है और एक जिम्मेदारी आपके ऊपर है। तो उस टाइम पर ऐसा लग रहा था वो बॉल के पीछे ज्यादा भाग रहे थे।
हाँ बिल्कुल, उनका ऐसा लग रहा है सिर्फ एक काम है, बॉल पकड़ना, बस आपको बॉल टाइम से देनी है।
जब जी हाँ, तो जब वो जब वो आप मैक्सवेल बॉलिंग कर रहे थे और जब उन्होंने अपील भी करी तब भी वो कुछ उस तरह ही भागे थे। उसके बाद जब एक्चुअली में वो आउट थे उसके बाद भी उनका कुछ वैसा ही मोमेंट रहा था। तो जिस तरह से आप एक विकेट कीपर को एक्सपेक्ट करते हो वो शायद कहीं ना कहीं थोड़ी कमी रही।
आ, आप देखिए ना कितनी अच्छी Sri Lanka के साथ, मतलब फिर कहेंगे लैक ऑफ एक्सपीरियंस, क्योंकि आपने स्टार्टिंग में बहुत अच्छी ओपनिंग दी, आपका पहला विकेट 20 ओवर तक टिक जाती है आपके ओपनिंग ओपनिंग जोड़ी, मतलब 20 ओवर 100 की पार्टनरशिप भी हो जाती है, लेकिन उसके बाद आप बंडल अप होना शुरू कर जाते हैं।
जी।
तो मतलब आपको क्या लग रहा है, बॉल ज्यादा अच्छी ग्रिप होनी शुरू हो गई, इकाना का स्टेडियम है, मैक्सवेल और Zampa
आ, हो सकता है, देखिए क्योंकि इकाना के स्टेडियम में हमने पहले भी देखा है कुछ अनहोनी हुई है, कोई हमने अनहोनी देखी है उस पर कि अचानक से वो पिच एक्ट करने लगती है, अचानक से स्पिनर्स को हेल्प मिलने लगती है।
टू पेस्ट पिच।
हालांकि शुरू के विकेट कमिंस को मिली है, शुरू में जो आपको विकेट्स, जी हाँ पहले दोनों विकेट कमिंस ही लेकर गए हैं, लेकिन उसके बाद जिस तरह से Zampa को विकेट से हेल्प मिलनी शुरू हुई, और हमने ये बात बार बार करी है कि Australia टीम जब इंडिया आई है खेलने तो एटलीस्ट एक और स्पिनर उनके पास होना चाहिए था।
हाँ, पहले दोनों विकेट कमिंस को, और नाथन लियोन को बुला क्यों नहीं, जब वो कह रहे हैं कि भाई सब कुछ फिट है तो बुला क्यों नहीं रहे?
जी हाँ, नेथन लियोन सामने से उन्होंने कहा भी है कि मैं फिट हूं, तो Australia को इस पर कॉल लेना पड़ेगा क्योंकि एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट है और अगर इस टूर्नामेंट में Australia यहाँ पर कॉल नहीं लेती है तो बार बार आप इस तरह का कमबैक नहीं कर सकते हो।
नहीं कर सकते, बिल्कुल।
अगर आपके फास्ट बॉलर्स नहीं चलते हैं मैच में तो उसके बाद आप डिपेंडेंट नहीं हो सकते हो कि दोबारा से अगर कमिंस विकेट लेंगे। आपके पास आपको स्पिनर्स चाहिए। देखिए Zampa को पिछले दो मैच में भी ज्यादा सपोर्ट नहीं मिला था और आज भी
क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल आपको देखो एक मैच में जरूर चार विकेट लेंगे, but he is not a prime spinner, आपके वो प्राइम स्पिनर नहीं है बिल्कुल।
आप उन पर डिपेंडेंट नहीं हो सकते हो, वो आपको बीच में आकर के विकेट, जी हाँ, वो आपको बीच में ला करके विकेट दिला सकते हैं, लेकिन आप कंप्लीटली उन पर डिपेंडेंट नहीं हो सकते हो क्योंकि वो आपके पार्ट टाइम स्पिनर है, आपके मेन स्पिनर Zampa है, उनके साथ आपको एक और स्पिनर एटलीस्ट चाहिए।
अगर वो बैटिंग में नहीं चलते तब आप बोल सकते हो उनको। आ, बात करें फारूक Sri Lanka के बैटिंग लाइनअप की तो निसांका और परेरा ने शानदार ओपनिंग दी, इकसठ रन निसांका ने बनाए, परेरा ने अठहत्तर रन बनाए।
जी हाँ, अठहत्तर रन
तो इन दोनों के बाद मेंडिस जो कि ट्रिमेंडस फॉर्म में, शानदार फॉर्म में थे, कप्तान थे आज, तो शायद प्रेशर, क्योंकि अटैकिंग cricket नहीं खेला वो आते ही उन्होंने बॉल वन से अटैक करना शुरू करते हैं, बट आज वो काफी डिफेंसिव नजर आए थे,
प्रेशर था, लेकिन जी हाँ, देखिए तेरह बॉल खेल के नौ रन मारना, मतलब अगर जब
क्योंकि तेरह बॉल में एक आध दो बाउंड्री वो हिट कर देते हैं।
<laughs> तो जिस तरह के देखिए मेंडिस का जैसा पूरा दौर रहा है ना अभी हाल ही का, जब दो विकेट गिर गई थी तो ये जब पहली विकेट भी गिरी थी Sri Lanka काफी रिलैक्स था, अच्छा स्कोर है, मेंडिस इनफॉर्म है, लेकिन उसके बाद जो मेंडिस फ्लॉप हुए आज, तो फिर पूरी Sri Lanka जो है वो फ्लॉप हो गई।
हाँ। हाँ, उसकी वजह से टीम का मोराल, एक तो कप्तान, ऊपर से आपका प्रीमियम खिलाड़ी जिसके पास सबसे ज्यादा रन है World Cup में, वो जाता है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा झटका माना जाता है। उसके बाद समारा विक्रमा पिछले में एक शतक लगाया था, आज वो भी फ्लॉप रहते हैं,
आज तो वही वो दोनों प्लेयर जो फ्लॉप रहे वहां के बाद, और जो पाकिस्तान आपको Sri Lanka है वो Australia के सामने बिल्कुल भी टिक नहीं पाया। तो जिस तरह से पूरा लाइनअप आप देखेंगे और Sri Lanka को आप थोड़ी देर के लिए अगर छोड़ दें हम तो
क्योंकि असलंका ने अच्छी बैटिंग लास्ट तक खेले वो, ये भी तो बड़ी चीज है ना फारूक।
वेलागे आज फिर नहीं चले,
वली लागे के बारे में बात इसलिए करनी जरूरी हुई थोड़ी सी, क्योंकि आप देखें वली लागे में क्या है, वो उस टाइम बहुत अच्छे चले,
हालांकि आज रन आउट हो गए, लेकिन फिर भी मतलब वेलागे एशिया कप, हाँ एशिया कप वाले वेलागे अगर एक बार Sri Lanka को झलक दिख जाती है इस World Cup में तो वो काफी इंप्रूव हो जाएगी।
हाँ बट वो थ्रो बहुत अच्छा था, डायरेक्ट हिट,
मतलब Sri Lanka का जो लोअर ऑर्डर है ना, वेलागे ने काफी अच्छा संभाला था। और देखिए ऐसा नहीं कि वो इत्तेफाकन था, जैसे Rachin Ravindra proper cricketing shot खेल रहे थे वैसे ही वेलागे भी प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट खेल रहे थे, तो वो वाले वेलागे एक बार फिर से दिखना बहुत जरूरी है।
बिल्कुल मिस करेगी Sri Lanka उनको। खैर दूसरी तरफ धनंजय डिसिल्वा एक ऑलराउंडर अगेन, लेकिन नहीं चले हैं आज। मतलब ये तो बॉलिंग फारूक आप कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा टाइट की गई, Zampa ने आके एकदम से सबको जकड़ दिया।
देखिए ये पिच ही ऐसी है, अगर <laughs> Zampa आकर के नहीं जकड़ते तो फिर आपको इकाना में खेलने का कोई फायदा नहीं है, और अगर इकाना में भी नहीं जकड़ पाते तो इसका मतलब साफ था कि Australia के लिए ये जो बॉलिंग लाइनअप है, खास करके स्पिनर जो अटैक है, वो कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, उनको दोबारा से कुछ सोचने की जरूरत है इस पर।
खैर अगर फारूक विकेट की बात करें, पहला विकेट 125 पे गिरता है, लगभग प्रेडिक्ट था कि साढ़े तीन सौ रन बन जाएंगे, है ना, तीन सौ बनेंगे, क्योंकि आपके विकेट नहीं गिरा पहली चीज, दूसरी चीज 20 ओवर में 125 रन होना is a good score in ODI cricket.
जी आराम से 300 प्लस स्कोर था।
आप लगभग साढ़े पांच से ऊपर से रन रेट लेकर चल रहे थे, लेकिन दूसरा विकेट आपका एक सौ सत्तावन पे गिरता है, फिर एक सौ पैंसठ, छियासठ, अठहत्तर, चौरासी, छियानवे, निन्यानवे, दो सौ चार, मतलब आप इस तरीके से गिरते चले जाते हैं ताश के पत्ते।
बिल्कुल जी हाँ, इस तरह से बिल्कुल एकदम हाँ।
तो कहीं ना कहीं बॉलिंग और बैटिंग दोनों की बात है, और सबसे बड़ी चीज यही है कि आप किस तरह से इसको चेज करने वाले हैं इस स्कोर को।
आज देखिए मिचेल स्टार्क थोड़ा खुश होंगे आज अपनी परफॉर्मेंस से, क्योंकि मिचेल स्टार्क की वो धार नहीं दिख रही थी, हालांकि आज भी बहुत ज्यादा नहीं दिखी, लेकिन हाँ 10 में 43 दो विकेट, आज थोड़ा खुश हुए कि कुछ तो बेहतर परफॉर्मेंस दी आज उन्होंने।
<laughs> हाँ। बट स्टिल दस ओवर तैतालीस रन, दो विकेट सही है, क्योंकि एक्चुअली मिचेल स्टार्क नई बॉल से विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं, बट आज नई बॉल से विकेट नहीं, वो एक थोड़ी सी टेंशन अगेन रहेगी। फारूक, आप देखेंगे तो
देखिए वो लगातार हो रहा है, अगर आप किसी पेसर को देख लें, आप बोल्ट को देख लें, आज आप हालांकि बोल्ट ने दो मैच के बाद पहले मैच में विकेट, पहले ओवर में विकेट विकेट लिया, तो ये है हाँ बांग्लादेश के खिलाफ।
जसप्रीत बुमराह, ट्रेंट बोल्ट, वो पिकअप लिया बांग्लादेश के खिलाफ, एक मौका था उनके पास।
तो इस तरह से मुझे लगता है जो ओपनिंग बॉलर्स, जो फास्ट बॉलर है, उनको थोड़ा सा विकेट जो शुरू में नहीं मिल रही है, और खास करके वैसे बॉलर जो काफी मतलब अपने आप उनको अगर व्हाट से आप उनको Australia में रख दो, आप उनको न्यूजीलैंड में रख दो, तो काफी मतलब अलग दिखते हैं। वही जब इस बार इंडिया में आए तो वो काफी अलग दिख रहे हैं।
लेकिन ग्लेन मैक्सवेल की बात करनी होगी फारूक, नौ दशमलव तीन ओवर, छत्तीस रन, एक विकेट और आखिरी विकेट वो, हाँ बट वो डिजर्व करते थे।
उनको आखिरकार, जी हाँ, आखिरकार उनको एक विकेट मिल गया।
सोचिए आप अगर दस ओवर में भी अगर चालीस रन भी देते तो आपकी चार की इकोनॉमी रह जाती है। Adam Zampa चार विकेट लेके जाते हैं, तो इस तरह से स्पिनर ने फिर आधी टीम को ऑल आउट किया, लेकिन आपके पास स्पिनर है नहीं। एक रन आउट, चार विकेट आपके पेसर्स के, दो स्टार्क, दो कमिंस।
बिल्कुल
लेकिन बात वही है, Sri Lanka कहीं ना कहीं, Australia कहीं ना कहीं मिस करेगी स्पिनर्स को, और मुझे देखना होगा कि इस पिच पर Sri Lanka जिसके पास अच्छे खासे स्पिनर्स और अच्छे स्पिनर्स हैं, वो कैसा परफॉर्म करेंगे।
बिल्कुल, क्योंकि आज इकाना में हो रहा है और देखिए 209 रन का जो आपने टारगेट, 210 का टारगेट दिया है, 209 मारे हैं। अगर Sri Lanka के स्पिनर्स यहां पर थोड़ा कमाल कर देते हैं तो ये भी टोटल, ये भी टोटल Australia के लिए बहुत ज्यादा हो सकता है।
मैच फंसेगा, बिल्कुल फंस सकता है। Australia ने अभी तक 200 नहीं बनाए इस टूर्नामेंट में, एक सौ निन्यानवे और एक सौ सतहत्तर।
नहीं बनाए बिल्कुल। हाँ।
तो ऐसे में देखने वाली बात होगी क्या पहला 200 का आंकड़ा Australia छू पाएगी, क्या 210 का टारगेट चेस कर पाएगी। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।